जैसिरियोम नमा सिध्यव्या नमो अरिहंताणं नमो शेद्धाणं नमो आयरियाणं नमो वाच्चायाणं नमो लोहे सब्षावोणं मंगिलम भगवान बीरो मंगिलम गोतमो गणी मंगिलम कुंद कुंदारियो जैन धर्मोस्तु मंगिलम सर्वि मंगलि मंगल्यम सर्वि कल्यानि कारकम प्रधानं सर्वि धरिमाना जैनं जयतु सासिनं जैनं जयतु सासिनं आकारं बिन्दु सैयक्तं नित्तम ध्यायंति योगिनां कामदं उच्छिदं चैवा आकाराए नमो नमां मंगले मैं मंगले करन बीत राग बेज्ञान नमोता ही जाते भए अरे हंता दिमहां करी मंगल खरी ओ महां ग्रंत करन को खाज जाते मिले समाज सब पावैनिज पदराज इस भव के सब दुखने के कारन में त्या भाव तिन की सत्ता नास कर पगटे मोचे उपाव पगटे मोचे उपाव आचार कल्प पंडिस शिरी टोडर मजी जारा रचित यह महान अदूत गरंत सररवासा में लिखेत कि शैज ही सरार रूप से समझ में आने वाला ऐसा ही है महान गरंत मुच्छ मार्ग प्रकाशक जी जिसके चौत्य अदिकार पर हमारी चर्चा चल लहीं है पंडिस जी पहले संसार दुखों को और उनके कारणों को बता के आ रहे हैं कि संसार दुख कैसे हैं परियार पिच्छा कैसे हैं करमों के पिच्छा कैसे हैं वो शारी चीजिन बता के आ रहे हैं अब उन संसार के दुखों का कारण क्या है उन दुखों के कारण को पंडिस है जो संशार के कारण ह करना मिठ्चया चारीो उनुन्हें कर रहे हैं क्योंकि संशार पड़ी व्यवन का कारण मिठ्चया-धर्शन की और मिठ्चया चारीप्री करी कि पर दालों संशा दुखों का निरूपान करने के बाद उन दुखों के कारण की बात कही तो पहरी लाइन ही ये लिखी कि ऐसे मिठ्या द्रगे कि दोखे जना में मारने ताते इने को तजिये सोजाने सुने तेने संचे पे कहूं बखान कि जो ये मिठ्या द्रशन, मिठ्या गान, मिठ्या चारित्री हैं इनीके बस होके यह जीव अनाधी पाल से जन्वर्ण कर रहा है इसलिए जो संशा की कारण भूत है ऐसे दर्षन मिथ्या गान मिथ्याचारित का नियूपन कर रहे हैं, तो इसमें शबसे पहले हमारी मिथ्यादर्षन पे बात चल लही है तो इसमें एक बात आये थी, प्योजन भूद तत्त्व की, तो पंडी जी उत्ती पर बता रहा है कि प्योजन भूद पदाद कौन से हैं और आप प्योजन भूद्ध पदार्थ कौन से हैं, तो इस पर हमारी चर्चा चल लही है, जिसमें हमने कल भी देखा था, कि प्योजन भूद्ध पदार्थ जो हैं, हमारे जीवाई तत्वे हैं, जीव अजीव आश्रव बंद संबर नेजरा मोच्च, यह जो और यदि नव पु कि यह जीव दुखों से दूर नहीं हो सकता, कर्म ने उस पर एज़ांपर भी देख रहे थे दो तीन, तो उसमें हमने देखा था कि जीव अजीव को जानना क्यों जरूरी है, और जीव अजीव को जानने के वाद आश्रव को जानना क्यों जरूरी है, क्योंकि दुख का का कार covid काराण के दूर होने पर ही कार्य हो सकता है की यह कार्य को दूर करना चाहें alors क çalış ना करें तो फिर वो कारह कभी दूर नहीं हो सकता यदि मालो की कोई बैक्ति फैल हो रहा है कोई बच्चा है तेंद क्लास में है वो फैल हो रहा है तो मिस वो पढ़ने इडाश्री फैल हो रहा है उसका कारण क्या है कि नहीं पढ़ना वो फैल होने का कारण है फैल होना कार है अब वो यह चाहिए कि मैं पास हो जाऊंग। लेकिन जो कारण है उस कारण को चेंज ना करें। उसके कारण को ना बदले। तो उसके कारण को नहीं बदलेगा तो कारण भी बदला नहीं जाएगा। एक जिदि वह परेगा नहीं तो जिस चीज का वह कारण अउत्पन होगा फ्रक्ना होगा फ्रक्रा. अइह कि और हो फ्रक्नाई प्तन प्रक्षा आद पीदिन अथा कारण की दीज़र निया और कारण की कारण की दुछक्तिक्ट्री Renee क ef सब्सक्राइब कोष्टार तक जी्वाजी को क्यों जानना उसके वाद निचे से धन कि जितने भी दुख हैं उन दुख्य कारण करम बंदन ही देखो कल भी यह बात था ही थी कि दुख्य कारण करम बंदन है illusions कब भी ए येदि करम ही हमको दुख्य शक्य करें तो फिर कोई मुक्त हो इना पाइ सब्सक्णारें औरुसों उसक्व करता लुदे है। क्योंकि यहां पर हमको उनको दूर करना है, अब जिसको दूर करना है उसके बारे में बात करना ही परेगी, उसके बारे में बताना ही परेगा, उसके बारे में नहीं बताएंगे तो उसको दूर कैसे कर पाएंगे, इसलिए यहां दुख कारण करम बंदन को बताया जा रहा है कि येदि हम बंद को नहीं जाने तो बंद को नहीं जानने पर मुक्त होने का उपाय नहीं कर पाएंगे कि हम येदि बंद को नहीं जानेंगे हम ये नहीं जाने की बंदे हुए हैं येदि कोई जीव ये माने ही ना कि बंदा हुआ हूँ मान लो आज कोई व्रती है वो बंदा हुआ है उसको किसी ने बांद के रख दिया अब वो यह मान नहीं नहीं कि मैं बंदा हुआ हूं तो फिर वो कई मुक्ति नहीं हो सकता जैसे में उसकी तो मानता है उस मानता से उसको फ्रियुम्य होना पर il davek a ये जैसे एक आपने सुनी होगी कि जैसे एक भचति और ँट की कान्य रखा आता जैसा अधोन को बाहद ता कहीं पर तो उन उटों की हभिट हो गई थी हैं हम तो बनते ही हैं हम तहों बंदे हुए हैं तो एक दिन वह एक उट को भाणना भुल गया लेकिंट बादि overview वहहांसे भागा नहीं और जब बाती उठंटों को खुल दिया और वहांसे ले लिचा लग है तो उठ जाने को तthose Men क्यों क्या मांनके बैठा है कि महा बंदा उआ हूं कि में सब्सक्रानिय कुस्तथ करें क्या है कि रहे जैसे प्ल कि यहां लगा रहा है कि हम तो बंदे हुए होने पर भी अपने को मुक्त मानेंगे तो कभी मुक्त नहीं हो पाएंगे कि जो बरतमान हमारी दसा है हमको उसको जैसा का तैसा जानना परेगा और जैसा का तैसा जानके अब हमारी हितकारी क्या है उस हितकारी बात को प्राप्त करने का उपाय क्या है उसको प्राप्त करने का कारण क्या है उसको पैचान के उस उपाय को करेंगे उस कारण को तो इसलिए बंद को जानना जरूरी है कि बंद को नहीं जाने तो मुक तोने का उपाई नहीं करें और मुक तोने का उपाई नहीं करें तो फिर दुख दूर नहीं हो पाई इसलिए बंद को जानना भी बहुत जरूरी है तथा आश्रव का अभाव करना सो संबर है अब देख हमो士 था और उन्यूल पेष्रक है। अव यदि को आजादी की बैलूपता नहीं हो अपना आजादी जीवन पता नहीं हो कि हमारा मुट्ष जीवन कि जब हमने उसे मुक्तिजीवन के वारे में देखा उस मुक्तिजीवन को जाना कि हम बंदे हुए हैं अभी लेकिन हम आजाज थे पहले दब इसने मजे में थे लेकिन अभी अंग्रेजों ने अम पे इतनी पाबंदियां लगा दी हमको इस तरह ऐसे बंद कर के रखा हुआ ह हम को बांद के रखा हुआ है तरह से कि हम उनके परतंत्र हो गए हैं हम मसे नहीं है अब हम तो उस रतंतता की उसने बात जानी, तो फिर उसने परतंतता को त्यागने का उपाय निकाला, कि परतंतता को कैसे निकालें, अंगलेजाओं को कैसे बगाएं, कैसे अपने आपको और इदेश को मुक्त कराएं, तो वहां पर भी ये वात उसने कब जानी, कि जब उसने उस ची को संबर को पैचानने तो आस्रव को कभी दूर नीं कर पाएंगे। यदि हमको आस्रव को दूर करना है तो उसके लिए हमको संबर पैचानना पड़ेगा . कि इस संबर को पैचाने बिना आश्रव को दूर करनें कर पाएंगे हम। इसलिए आश्रव को अभाव करना सो संबर है, उसका शरूप ना जानें, तो उसमें प्यवर्तन नहीं करें, तब आश्रव ही रहें। उससे बर्तमान तथा आगामी दुखी होता है। इसलिए संबर को जानना, कि आश्रव का अभाव हो संबर है, अब यदि हम संबर का शरूप नहीं जानेंगे, तो उस रूप हमारी प्यवर्ति कैसे होगी। यदि हम जाने ही नहीं कि संबर क्या है, संबर से क्या होता है, संबर कैसे गहन होता है, संबर कैसे प्राप्ति किया जाता है, इन सम चीजों के बाले में जानेंगे ही नहीं, तो फिर उसको पाने की, उसको करने की हमारी प्रवर्ति कैसे हो सकती है, नहीं हो पाएगी, और जब तो उस रूप हमारी प्रव्रत्ति नहीं होगी, तो संबर के अवाब में जो चीज रहती है, भई रहेगी. अब संबर के वाब में क्या रहता है ? जो आश्रम रहता है, स्टिंस से जकद होगी. और आगामी भी दुखी होगा, क्योंकि आश्रव के कारण जो बंद बनेंगे, वो आगे दुखे कारण अपन करेंगे, तो बरतमान में भी दुखी उस आश्रव के कारण जो कर रहा हूँ और आगामी कार में दुखी होँगा, इसलिए ऐसा दुख होने लेका, ऐसा घाटे का ले अट या बैपार तो कोई नी करेगा। इसलिए हमने उस संबर को पैचान कर उस संबर को जानना है। तो हमारा आश्टरब दूर हो के संबर हो पाईगा। देवा उपर पर्णी जी बता के आये हैं पेरी लाइन में ही कि सभी जीमाँ का प्रिवजन तो क्या है? कि दुख नाओ सुखो, कि जे तिरु वन्द में जीव अनंत, शुक चाहें तो क्ते वैवंत, कि प्रविजन तो एकमात हर जीव का यही है कि शुकी हो जाएं, तो पंडीजी आप बता रहे हैं कि शुकी जीव कैसे हो सकता है, तो उसी करड़ी में पंडीजी ने जीव को बता तथा कसंचित किंचित करम बंद का अभाव करना उसका नाम निरिजरा है, देखो कसंचित और किंचित करम बंद का अभाव करना और किंचित करम बंद का अभाव करना, कि तो कसंचित का मतलब है कि एक तो हम कहें कि कभी और या फिर किसी एक अपिछा से, या कभी और किंच थोड़ा सा करब बंद का अबाव करना रघिश इसका नाम क्या निर लेश न जाना कि उसकी प्रबरती का उद्मी नहीं हो तब शर्विथा बंद ही रहे, जिससे दुखी ही होता है इसी रिये निर्जरा को जानना, कि यदि निर्जरा को नहीं जाने तो जो संबल की बात थी भई यहां लगाना, कि निर्जरा को यदि नहीं जाने हम, तो फिर निर्जरा की और हमारी प्रवर्ति का उद्धम भी हम पर नहीं हो पाईगा कि जैसे हमने एज्जाम पर लिया था अंग्रेज़ों वाला कि यदि हम सतंत्ता को नहीं जाने तो फिर सतंत्ता को पाने के लिए उद्मी भी नहीं हो उसको पाने के पुरसाद भी नहीं करें उसको पाने के द्रोराई रड़ी गहीं वो भी नहीं रड़ी जाती यहीं सुदंत्रा के शरूप को नहीं जाने तो बैसे यहीं निर्जरा के शरूप को नहीं जाने तो उस निर्जरा की प्राप्ति के लिए उद्रम नहीं हो पाएगा, अब निर्जरा की प्राप्ति का उद्रम करना है तो निर्जरा को जानना पड़ेगा पहले, तो निर्जरा को इसलिए जानना, क्यों जानना कि उसकी प्राप्ति का उद्मी होना है और उसकी प्राप्ति क यूद्मी होने पर इंग कर दो इंग करें करें पर है कि जीव दुखी होना वो एक करम के पुउंटम पुचे का जारा है, लेकिन बास्तम में तो, जो जीव का सुख शुवाव है वो तो बत्तमान में भी है, ऐसा नहीं है कि वो कहीं अर्यांत्य अवस्ता मैं शिद्धा वस्ता में बाहर से आता हो, कि वही कर्मों के अवाव होने पर सुक होता है, कि कर्म के अवाव होने पर सुक कहीं से आता हो की नहीं, वो तो एक कर्मों के पेच्छा का जा रहा है, लेकिन वो अभी पेकटी रूप नहीं है, वो पेकटी रूप होना और कर्मों के अवाव होना, वो एक निमिति-निमितिक स मैं को जएए से अवहे हैं कि अवधा बनाता है तो पैसा यह लगाना यह से महां कुमार को बनाने में निम्य तौन है वाचथ कि जैसे पानी को हमने गरम किया अब पानी को गरम किया तो पानी गरम तो हो गया लेकिन जैसे ही हमने अगनी का स्नियोग अटाया तो वह सीतर हुआ तो क्यों हुआ तो फिर वह गरम ही बना रहता वह सीतर हुआ वह सीतर हुआ उसमें वह स्नियोग थे जो अपने स्वाफ को पकट नहीं होने दे रहे थे उसके कारण वह गरम था देवकर्ष्ण पंडिजी आगे कहेंगे एक बात आगे आएगी वैसे तो वह भी कपी कि यदि हम गरम पानी को सीतर मान के उसमें हाथ देंगे तो जलना ही होगा तो बैसे ही यदि हम अभी बरतमान में संसारी अवस्ता है और यदि हम अपने आपको मुक्त मान कर बैठ जा आपको मुक्त मान के बैठ जाएंगे तो फिर संसार में ब्यामना ही होगा ऐसा पनी टोटे मजी कहेंगे आगे वह भी विचार आगया इसलिए बोल दिया आगे आएगा वैसे हो तो इसलिए निर्जरा को जानना कि तो जीवाजी को क्यों जानना वह बता दिया आश्राव बंद संभाद शुक्त जानना कि दू को बंद के मिवाल को जानना रहे आश्राव कता रही है तथा सर्विता करंवाब्न का अभाब होघए उसका नाम मुच्छ है कि उपर तो एकदेश करम करम बंद का वाव हो रहा था लेकिन अब पून रूप से सर्वता रूप से सर्व करमों का वाव हो गया अब कोई करम बचा नहीं गातिया करमों का वाव हो गया अगातिया करमों का वी नास हो गया अब कोई करम नहीं बचा, अब तो जो करमों की सत्ता थी, वो पूरी की पूरी सत्ता चली गई, अब वो सत्ता जीविती नहीं बची, कि वो आगे बंद कराए, ना वो आगे बंद कराने वाली है, ना बरत्मान में उद्य में आने वाली कुछ नहीं होने वाला है, अब तो सर पूली रूप से करमों का अवाव हो गया उस अबस्ता का नाम है मुच्च अ कि यदि उसे नहीं पहचाने तो उसका उपाएं नहीं करें कोई टाइप कर रहा है यह यह एधी उसे नहीं पहचान है तो इसका उपाइज नहीं करें कि यह इस को मुझ्च यह लिए कि आ मुझ को भी पैचान है अब जैसे फिर वे दूर्प知道 क्या कैसी एक जीव करता क्या है यह इंची नहीं पाए कि अपनी नहीं बनाते हैं तो कैसे बनाते हैं आज कोई मनलो कोई वक्ति तरय रहेरा है अब है यह दी वो आगे उचनेर का डॉटर का स्येका वी कि उसको यह दी पाइचाने उसका स्रूप मं नहीं तो पर लच्छे कभी नी बना पाएगा कि मुझे क्या करना है तो अपना आगे क्या करना है लेवन से मुझे क्या करना है कैसे करना है यह करने के लिए उसको पहचाननी होगी कि जिस चीज को करना चाहरा है फिर उसको पता करना होगा कि यह चीज सही है कि नहीं है अब उसने स पिवर जो जानेगा तो फिर वो उसको पाने का अपई करेगा. अब तो नहीं जानेगा कैसी हम ऐने होता है? तो इसको पानेका अपई भी नहीं करें. तब संसार में करम बंद से उत्पन, दुखों को ही सहें, कि जो संसार में करम बंद होने से उत्पन हो रहे हैं, उनको ही शेते रहे हैं, उनसे कभी दूरी नहीं हो पाएं इसलिए मुझ गो जनना, इसलिए जीव आदी साथ तत्र जनना, इसलिए जो ये प्रोजन भूत तत्र हैं, इनको जनना जरूरी है अब देखो आगे क्या कह रहा है कि देखो यहां पर कहा कि साथ तत्वों को जानना अब कोई कह सकता है कि मैं जानता हूं जीव तत्वी क्या है मैं जानता हूं आपसे तत्वी क्या है मैं जानता हूं साथ तत्वों को तो क्या इतना जाना सफिशेंट है कि नहीं तो देखो उ ऐसे वो एक अलग बात है कि के वर हमने पढ़ लिया वो पढ़ना कोई जानना नहीं है तो तो तक उसी बात को आगे कहेंगे आगे के पेड़ाग्राफ में तथा सास्त्रादी द्वारा कदाचित उन्हें जाने परंतु ऐसे ही हैं ऐसी प्रतीती ना आई तो जानने से क्या हो कि शास्त रादी के द्वारा हमने जान लिया, कदाचित की थोड़ावत हमने जान लिया, कि मैं जीवतत्त्तु हूँ, मुझसे जुदा जो ये शरीर आदिया वजीवतत्त्तु हैं, जो कर्मों का आना हो रहा है, कर्म उसे चपक रहे हैं, वो आश्रव के थ्रोच पक रहे हैं करम मुझे बन रहे हैं करद की सक्ता मेरे अंदर बंद रही है वो बंद है मेरे करम आना रुक असलमर है करम की हो एक देश होना नी जमनग इंझ रहें कर बागन जैनली कि पर असे ही हैं कि जैसे मैं ने मान लिया कि मैं जीडत हूं यह ज्ञांता लेकिं पतीती में ऐसा आणा चाहिए कि एहसे हैं, ये शरी मेरा नई है ये पतीती में आना चाहिए साथ सास्थाजी जानतु हमने लिया ये शरी मेरा नहlungsी है। ये शरी लिए पुदवड़ xuा है मैं पुदवड़ महीं नहीं हूँ, मैं तो ग्यान सरूफ हूँ मैं तो ग्याता दश्टा मही हूँ यह जान तो लिया लेकिन ऐसा प्यतीती में आए तो जानने से काम हो परंतु ऐसे ही हैं ऐसी प्यतीती ना आई तो जानने से क्या हो तो यह प्यतीती ऐसी नहीं है तो जानने से क्या होगा तो तो 11 अंके पाठी परे हैं कि जो संसार में वि ति आये टुषी मेरा नहीं है. जैसरी मेरा नहीं है. जैसी मुनी राक्यों की, जैसी पंचंभ गणिंश्त्याण बराग हुएंushravaak की, जैसा इसलिए पहतीति आये तो जाने से हिलाव है. हैं पैतिती आये जानने से लाव है कि तुस्यमास भिन इतने से ही पैतिती आ सकती है और कहां 11 को फञन्ने पैतीती यह आ सकती है तो तुस्यमास भिन ये दो सब्ध पढ़ने रही किसी जीव का कल्यान हो सकता है, हुआ है, तो मिस सास्ता लिग वार के बाद जानना नहीं है हमको, स्वाद्धाय भी करना है तो के बाद जानने के भी नहीं करना कि स्वाद्धाय भी करना है जो स्वाद्धाय का अर्थी क्या होता है स्वेका अध्यन यदि हम स्वाद्धाय का संधी विच्छिर करें स्वाद्धाय के अर्थ की ब्याख्या करें तो एक स्वाद्ध में करें तो स्वेका अध्यन की जो स्वेका अध्यन है वो स्वाद्धाय साथथ नाइन करना है कि भाहि का है की हाथ की या देतक है भाथ कहेंगे कि आगे लायन आएगी क मचा चडंडेुशा जिवा कि जो जीव जिस अवस्ता में है, उस अवस्ता से उसको उठाने के लिए बात करी जाती है, कि अब जो विक्ति स्वाध्या करता ही नहीं है, सास्त को खोल के भी नहीं देखता, जिन्वानी मा क्या कह रही है, उस सुनता भी नहीं है, परता भी नहीं है, तो उसको यही कहा जा तो उससे ही का जाएगा कि वाई कि यह पढ़के जना है उनकी पैतीती भी लेनी है तो हर कतन अपनी अपेच्छा लिये हुए है उस अपेच्छा को जाना जरूर दी है इसलिए इसलिए अब नयों की बाद हमने की अधि बैवार ने हमारा हुआ है तो बैवार ने भी काप इसलिए अब बीच में बाद छोड़ दिया उसको निच्चे नय को जाना बश्यूरी है इसकी चर्चा में नय में की भी है तो इसलिए ऐसा नहीं सोचना कि वह सास्ताजी पढ़ना बंद कर दोगे तो फिर तो जो प्रतीती आने वाली होगी वो भी नहीं आ पाएगी इसलिए शास्ताजी तो पढ़ना लिकिन उतने में संतुष मत रहना कि संतुष नहीं होना है अपने में हमको उसकी भी आगे वरना है तो शास्त आदी द्वारा कदाचित उन्हें जाने ये कि इसलिए कर दो कर दो कर दो इस दिए उनका सद्धान कारे का दी जीवादि åका सत्यष्रद्धान करने पर हि दुख कोने का भावरूप कर प्योजन की शिद्धी होती है इसी लिए जीवादिक पदार्थ है बेही प्योजन वह जानना तो यहां तक शीवाद्झक दो और आगे उनके उनकि क्या हैं कि तत्या इन ब्याइब पुंझेपापदी रूप हैं उनकावी शरध्धान प्युजन भूथ है जो आसरफ के ब्यद हैं क्योंकि शामानने भीषिश बलवान है कि ये पदात तो फिरियोजन भूथ हैं ति हो सामानने सामाने छोड़ पांसरफ तो उसके पदालत् Е. इस प्रेकार ये पदालत्तों प्रेजन भूत हैं इसलिए कि यदि इनका यथाद श्रद्दान करने पर तो दुख नहीं होता, शुक होता है, कि यदि इनका यथाद श्रद्दान करने पर दुख नहीं होता, शुक होता है, और इनका यथाद श्रद्दान किये बिना दुख होता है, शुक नहीं होता, और तुम्हारा क्या प्योजन है तुम देखो, यदि तुम दुखी रहना चाहते हो तो यथा श्रद्दान मत करो, कोई प्रॉलम नहीं है, और सुखी होना चाहते हो तो यथा श्रद्दान करना ही परेगा, यथा श्रद्दान की ये विना दुख दूर नहीं हो सकता, इसलिए ये प्रियोजन भूत हैं, इनक तो अप्रोजन भुतत्व क्या है क्यों कहे गए हैं उन सब बातों की हम कर बात करेंगे अब यहां तक किसी को कोई शंका अउत्पर पूछ ले जिन्वानी स्थिति करते हैं हे जिन्वानी भारती तो ये जपूद निरैन जो तेरी सर ना गहे सोपावै सुक्चैन जावानी के ज्यान से सुचै लोका लोग सोबानी मस्तक नमो सदा देते हो धो सोबानी मस्तक नमो सदा देते हो धो पुर्दास्वानी मता की जै महान जैन धर्न की जै पंच पमिश्टिगेश्मन पूरवक नवार नमकमंत का जाव करते हुए नमकमंत का जाव करेंगे